गुड इवनिंग हमारे class12 के प्यारे बच्चों, आज हम लोग चलेंगे जो हम लोग का प्रोज का पहला चैप्टर चल रहा है TheLastLesson। आज हम लोग TheLastLesson के सभी Short Answer Type Question देखेंगे। इसके साथ साथ बोर्ड परीक्षा में इस चैप्टर से जो भी Short Answer Type Question बने हुए हैं उन सभी Short Answer Type Question के बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे, ताकि आपको पता चल सके कि इस चैप्टर के कौन कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। क्योंकि प्यारे बच्चे हम लोग का बोर्ड परीक्षा में टारगेट इंग्लिश में कितना है, 100 आउट ऑफ 100 मार्क्स इंग्लिश में लाने हैं। तो इसलिए आपको हर एक बारीक चीज बताएंगे जिससे आप अपने एग्जाम में बेहतरीन कर सको। तो प्यारे बच्चे जल्दी से हम लोग सेशन की शुरुआत करते हैं और सेशन की शुरुआत करने से पहले आपको बता देते हैं ये क्लास प्यारे बच्चे फ्री प्लस पेड बैच दोनों बच्चों की कंबाइंड क्लास है। और जो बच्चे अभी तक पेड क्लास नहीं ली हुए हैं प्यारे बच्चे पेड क्लास जरूर ले लेना, क्योंकि इस बार पेड क्लास में बहुत बेहतरीन करने वाले हैं। और यहां पर देखिए प्यारे बच्चे लिखे हुए हैं paid class facilities, means paid class में आपको क्या-क्या चीजें मिलने वाली हैं। यहां पर लिखा गया है कंप्लीट सिलेबस, आपका पूरा सिलेबस कंप्लीट कराया जाएगा। उसमें फर्स्ट पेपर हो गया प्लस ग्रामर हो गया। और ये सिलेबस आपका प्यारे बच्चे बोर्ड परीक्षा का जब टाइम टेबल जारी होता है उसके पहले ही कंप्लीट कर दिया जाएगा। मींस अक्टूबर लास्ट या नवंबर के फर्स्ट वीक तक आपका सिलेबस इंग्लिश का पूरी तरह से कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद आपकी रिवीजन क्लासेस चलेंगी, ये हो गया। उसके बाद आपका पीडीएफ प्रोवाइड किया जाएगा। जैसे ही आपकी जो है क्लास कंप्लीट हुई, मींस ये आज जैसे आज आपकी क्लास दे दिए, इसके तुरंत बाद आपको आपके जो है जो पेड क्लास का ग्रुप बना हुआ है उस पेड क्लास के ग्रुप में आपको इसका पूरा पीडीएफ आपको तुरंत मिल जाएगा। उसके बाद डाउट्स क्लासेस प्यारे बच्चे चलेंगी। जैसे आपका एक चैप्टर कंप्लीट हुआ, चैप्टर कंप्लीट होने के बाद अगर उस चैप्टर में कहीं भी आपका कोई भी डाउट है तो तुरंत आपका डाउट क्लास में आप उसे पूछ सकते हैं, ये हो गया। उसके बाद प्यारे बच्चे आपका टेस्ट होगा, वीकली और मंथली आपका टेस्ट होगा। उसके बाद मॉडल पेपर दिया जाएगा, मींस आपके बोर्ड परीक्षा में किस तरह से जो है आपका क्वेश्चन पेपर बन रहा है वो आपका मॉडल पेपर दिया जाएगा। इसके साथ साथ रिवीजन सीरीज चलेगी प्यारे बच्चे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है रिवीजन सीरीज प्यारे बच्चे। यही वह रिवीजन सीरीज है जिससे हमने पिछले बैच में 100% पेपर मैच कराए हुए थे। हम जो है 80 या 90% की बात नहीं कर रहे हैं, 100% प्यारे बच्चे जो है पेपर मैच कराए हुए थे। तो इस बार आपकी ये रिवीजन सीरीज आपकी पेड क्लास की ग्रुप में चलेगी, मींस पेड क्लास का जो ग्रुप बना हुआ है उस ग्रुप में आपका रिवीजन क्लासेस चलेंगी। तो प्यारे बच्चे इसलिए जो है ये बहुत सारी और अन्य बहुत सारी फैसिलिटीज आपको पेड क्लास के ग्रुप में देने वाले हैं। और आपका छोटा सा हमने अमाउंट रखे हुए हैं, 499 का छोटा सा अमाउंट रखे हुए हैं जिसे आप आसानी से पेड कर सकते हैं। और ये पूरे एनुअल के लिए है, मींस जब तक आपका बोर्ड परीक्षा नहीं हो जाता तब तक आपका ये पेड क्लास का ग्रुप बना रहेगा, ऐसा नहीं कि केवल एक महीने के लिए है। ये हो गया प्यारे बच्चे। और इसके साथ साथ आप किसी भी माध्यम से पेमेंट कर सकते हो, गूगल पे, फोन पे, पेटीएम, भीम ऐप, किसी भी माध्यम से पेमेंट कर सकते हो। यहां पर आपको नंबर दिया गया है seven three nine two nine three seven one seven two आपका नंबर दिया गया है, इस नंबर पे आप पेमेंट कर सकते हो। और यहाँ पर बैंक डिटेल दिया गया है, आप बैंक डिटेल का प्रयोग करके भी पेमेंट कर सकते हो, या फिर कुछ क्यूआर कोड यहाँ पर दिए गए हैं, आप इन क्यूआर कोड का प्रयोग करके पेमेंट कर सकते हो। और पेमेंट करने के बाद प्यारे बच्चे आपको पेमेंट का स्क्रीनशॉट ले लेना है। स्क्रीनशॉट लेकर के इसी नंबर पे आपको व्हाट्सअप कर देना है। Mean seven three nine two nine three seven one seven two जो आपका नंबर है, इसी नंबर पर, अ, नंबर पे आपको वो आपका जो पेमेंट आपने किया हुआ है उसका स्क्रीनशॉट आपको क्या कर देना है, मैसेज कर देना है। उसके बाद 24 घंटे के अंदर आप, अ, 24 घंटे के अंदर आपको पेड क्लास के ग्रुप में ऐड कर दिया जाएगा। और कंफर्मेशन कर, करने के लिए आप एक बार कॉल करके चेक कर लेना। प्यारे आपको कॉल करना है कितने बजे, सुबह 6 बजे से 9 बजे के बीच में कॉल करना है, शाम को 5 से 8 बजे के बीच में आपको कॉल करना है। बाकी आप मैसेज जो है किसी भी समय कर सकते हो, मींस व्हाट्सएप मैसेज चौबीसों घंटा आप कर सकते हो, ठीक है। व्हाट्सएप मैसेज का आपको जवाब भी मिल जाएगा, लेकिन कॉलिंग टाइम प्यारे हमने रखे हुए हैं, क्योंकि कॉलिंग टाइम का जो है एक अपना टाइम होता है, तो इसलिए हमने कॉलिंग टाइम आपका रखे हुए हैं। कोई भी समस्या हो तो आप इस समय जो है फोन करके आप पूछ सकते हैं। तो प्यारे ये मुख्य बात हो गई। और इस बार यूट्यूब पे बहुत सारी क्लासेस नहीं दे पाएंगे, क्योंकि पेड क्लास की क्लास को जो है देखना है, और इस बार नाइन टेंथ इलेवन ट्वेल्थ सभी बच्चों की पेड क्लास चल रही है, तो इसलिए जो है और ऑफलाइन बैच की क्लासेस हैं, तो इसलिए प्यारे यूट्यूब पर इस बार बहुत कम क्लासेस हो पाएंगे। तो इसलिए प्यारे कह रहे हैं कि क्लास इन क्लासों से जुड़ जाना, क्योंकि आपको जो है हंड्रेड परसेंट रिजल्ट देंगे। इस बात की हम पूरा भरोसा आपको देते हैं, हंड्रेड परसेंट आपका इंग्लिश में रिजल्ट देंगे, आपको कहीं कोई समस्या नहीं होगी। और उन बच्चों से पूछ लेना जो बच्चे पिछली बार दसवीं और बारहवीं की बोर्ड परीक्षा दिए हुए हैं, उनका हंड्रेड परसेंट पेपर मैच कराए हुए थे। तो प्यारे आप एक बार पूछ लेना उन बच्चों से। अब जल्दी से हम लोग सेशन की शुरुआत करते हैं। यहां पर देखिए आपका पहला क्वेश्चन दिया हुआ है, और पहला क्वेश्चन क्या दिए हुए हैं, what was the bulletin board, means bulletin board क्या था, how was it important, या कैसे महत्वपूर्ण था। तो प्यारे जल्दी से बताओ बुलेटिन बोर्ड क्या था, सूचना का केंद्र था बुलेटिन बोर्ड ना। और महत्वपूर्ण कैसे था, क्योंकि पिछले दो वर्ष के सारी सूचनाएं उसी बुलेटिन बोर्ड के माध्यम से निकली हुई थी, मीन्स पता चलती थी, इसलिए वह बुलेटिन बोर्ड क्या था, महत्वपूर्ण था। मीन्स बुलेटिन बोर्ड मीन्स सूचना पट, इसलिए महत्वपूर्ण था। हो गया आपका उत्तर। अब देखो वही लिखे हुए हैं, the bulletin board was the centre of information near the town hall. Means the bulletin board was the centre, means bulletin board केंद्र था, ऑफ इंफॉर्मेशन सूचना का केंद्र था, near the town hall means जो है सभागार के बगल में, सभागार के नजदीक, सभागार के नजदीक जो है बुलेटिन बोर्ड क्या था, सूचनाओं का केंद्र था। ये पहले क्वेश्चन का उत्तर हो गया कि what was the bulletin board का। अगला question, how was it important या कैसे महत्वपूर्ण था। अब उसका उत्तर देखना, all news had come from the bulletin board, means सारे समाचार बुलेटिन बोर्ड से ही आते थे। For the last two year means पिछले दो वर्ष के, पिछले दो वर्ष के सारे समाचार बुलेटिन बोर्ड से ही आते थे। अब पिछले दो वर्ष के कौन-कौन से समाचार, एज the lost battles, जैसे कि कोई हारा हुआ युद्ध का समाचार, दी ड्राफ्ट, ड्राफ्ट का समाचार, the order of commanding officer, commanding officer का जो है समाचार, ये सारे समाचार पिछले दो वर्ष के उसी वहीं से आते थे। सो it was important, इसलिए यह क्या था बच्चे, महत्वपूर्ण था, इसलिए बुलेटिन बोर्ड क्या था, महत्वपूर्ण था। ये प्यारे आपका पहले क्वेश्चन का एकदम सटीक उत्तर हो गया, इससे सटीक आपका उत्तर नहीं हो सकता है। अब ये यहाँ पर देखिए क्या उत्तर लिखे हुए हैं, the bulletin board was the centre of information near the town hall. All the news had come from the bulletin board for the last 2 years as the last battles, the draft, the order of the commanding officer, so it was important. इसलिए यह क्या था प्यारे बच्चे, महत्वपूर्ण था। और ये प्यारे बच्चे आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है, ये आपके बोर्ड परीक्षा में प्रश्न आ भी सकता है कि बुलेटिन बोर्ड क्या था और कैसे यह महत्वपूर्ण था। तो इसलिए प्यारे हमने यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लिख दिए हुए हैं। आगे चलते हैं, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, what did M Hamel से, एम हैमल ने क्या कहा when Franz reached to the school, जब फ्रेंच स्कूल पहुंचा तो एम हैमल ने क्या कहा। तो प्यारे एम हैमल ने क्या कहा हुआ था, यही कहा हुआ था ना, बड़े दयालुता पूर्वक यही कहा हुआ था, जाकर के अपने स्थान पे बैठ जाओ ना, हम तुम्हारे बिना ही क्लास की शुरुआत करने वाले थे ना, यही एम हैमल ने कहा हुआ था ना जब फ्रेंच स्कूल पहुंचा हुआ था कक्षा में, तो यही बात कहा हुआ था। तो क्या हो जाएगा उत्तर, कैसे लिख देंगे, When Franz reached to, reached to the school, जब फ्रेंच स्कूल पहुंचा, एम हैमल saw him, M Hamel उसे देखे, एंड सेड वेरी काइंडली, और बड़ी दयालुता पूर्वक कहे, to go to his place quickly, जल्दी से ही वह अपनी, जल्दी से वह जो है अपने स्थान पे चला जाए, मीन्स बैठ जाए। एंड आल्सो सेड, और यह भी कहा, they had been beginning without him, वह उसके बिना ही शुरुआत करने वाले थे। और यह भी कहा कि जो वह जो है मीन्स एम हैमल उसके बिना ही क्लास की शुरुआत करने वाले थे। ये प्यारे आपका क्वेश्चन नंबर 2 का सीधे सटीक सा उत्तर हो गया। क्या उत्तर हो गया, when Franz, when Franz reached to the school, M Hamel saw him and said very kindly to go to his place quickly and also said they had been beginning without him. ये दूसरे क्वेश्चन का उत्तर हो गया। और ये प्यारे 2022 के बोर्ड परीक्षा में पूछा हुआ प्रश्न है, मीन्स ये 2022 के बोर्ड परीक्षा में यही प्रश्न हुबहू आया हुआ था। ये हो गया आपका दूसरा क्वेश्चन, इसलिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आगे चलते हैं तीसरे प्रश्न की तरफ। तीसरा प्रश्न देखिए क्या है, what did M Hamel speak first, M Hamel ने पहले क्या बोला इन दी क्लास मीन्स कक्षा में, कक्षा में उस दिन एम हैमल ने सबसे पहले क्या बोला, that day means उस दिन, about the LastLesson means अंतिम पाठ के बारे में, अंतिम पाठ के बारे में एम हैमल ने उस दिन कक्षा में सबसे पहले क्या बोला। तो प्यारे क्या बोला था, एम हैमल स्पोक, एम हैमल बोले first in the class means कक्षा में पहले, that it was the LastLesson, यह उनका अंतिम पाठ है, which he would give them, जो वह उन्हें देंगे, मीन्स जो वह बच्चों को पढ़ाएंगे, यह उनका अंतिम पाठ है।
The order has come from Berlin, आदेश आ चुका है बर्लिन से, टू टीच ओनली जर्मन, केवल जर्मन पढ़ाने के लिए, in the schools of Alsace and Lorraine, Alsace और लॉरेन के स्कूल में जर्मन पढ़ाने के लिए जो है बर्लिन से आदेश आ चुका है। तो प्यारे ये आपका क्वेश्चन नंबर तीन का उत्तर हो गया। थोड़ा सा और लिखना चाहो तो यहां पर लिख सकते हो, इसे लिखना चाहो तो लिख सकते हो, नहीं लिखना चाहो तो नहीं भी लिखो, कोई दिक्कत नहीं। The new master would come to the next day, means अगला जो है मास्टर जो है कल आ जाएंगे। He wanted to be very attentive, और वह चाहते थे कि सभी क्या हो जाए, एकदम एकाग्र हो जाए, मीन्स जो है कक्षा में सभी बच्चे एकदम एकाग्र हो जाए, अटेंटिव हो जाए, एम हैमल ऐसा चाहते थे। ये प्यारे आपका क्वेश्चन हो गया, ये क्वेश्चन का आपका उत्तर हो गया, और ये भी 2022 के बोर्ड परीक्षा में पूछा हुआ प्रश्न है। तो प्यारे क्या हो गया, M Hamel spoke first in the class that it was the last lesson which he would give them. The order has come from Berlin to teach only German in the schools of Alsace and Lorraine. The new master would come to the next day. He wanted to be very attentive. ये प्यारे आपका क्वेश्चन हो गया। अब चलते हैं चौथे प्रश्न की तरफ, देखते हैं आपका चौथा प्रश्न क्या है। और चौथे प्रश्न की तरफ बढ़ने से पहले जो भी बच्चे चैनल पे पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और सभी बच्चे तक वीडियो को शेयर अवश्य कर देंगे। प्यारे ये आपकी जिम्मेदारी है। अब यहां पर देखिए, what did Franz think, Franz ने क्या सोचा after hearing about TheLastLesson, means अंतिम पाठ के बारे में सुनने के बाद, अंतिम पाठ के बारे में सुनने के बाद जो है फ्रेंज ने क्या सोचा। तो प्यारे फ्रेंज ने क्या सोचा हुआ था कि वह अभी तक पढ़ नहीं पाया था, बड़ा दुखी महसूस हो रहा था ना, वही सारी चीजें थी। अब देखो क्या लिखे हुए हैं, after hearing about TheLastLesson, means अंतिम पाठ के बारे में सुनने के बाद फ्रेंज थॉट, फ्रेंज ने सोचा that he hardly knew how to write, अभी तो वह बहुमुश्किलन सीख पाया था, how to right means कैसे लिखते हैं, he should never learn any more, अब वह कभी सीख नहीं पाएगा। एंड ही आल्सो फेल्ट, और वह यह भी महसूस किया, सॉरी मीन्स दुख महसूस किया, for not learning his lessons, अपने पाठों को तैयार न करने के लिए उसने दुख भी महसूस किया। ये प्याचे हो जाएगा, उसका रिएक्शन हो जाएगा जब फ्रेंज ने जो है सुना हुआ था अंतिम पाठ के बारे में। ये आपका क्वेश्चन नंबर चार का सीधे सटीक उत्तर होगा। क्वेश्चन नंबर चार क्या पूछा, what did Franz think, means Franz ने क्या सोचा after hearing about TheLastLesson, means अंतिम पाठ के बारे में सुनने के बाद फ्रेंज ने क्या सोचा। तो आपका सिंपल से उत्तर हो जाएगा, उसने सोचा था कि अभी तो वह बहुमुश्किलन सीख पाया था कि लिखते कैसे हैं, और अब वह जो है कुछ भी सीख नहीं पाएगा, पढ़ नहीं पाएगा। ये ऐसा फ्रेंज सोचता है और दुख इस बात के लिए भी दुखी होता है क्योंकि उसने जो पढ़ाई नहीं किया हुआ था, अपने पाठों को जो तैयार नहीं किया था, उस बात के लिए भी वह दुख महसूस करता है। ये प्यारे क्वेश्चन नंबर चार का सटीक उत्तर हो गया। फिर से देख लेना, After hearing about TheLastLesson, Franz thought that he hardly knew how to write. He should never learn anymore, and he also felt sorry for not learning his lessons. ये आपका चौथे क्वेश्चन का सीधे सटीक उत्तर हो गया। पांचवें क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। पांचवा क्वेश्चन देखिए क्या है, did French recite the participle. क्या फ्रेंच ने जो है पार्टिसिपल के नियम को सुना दिया हुआ था? How means कैसे, मीन्स अगर सुनाया था तो कैसे, नहीं सुनाया था तो कैसे। तो प्यारे क्या आप बताओ, पार्टिसिपल का नियम सुना दिया था, नहीं सुना पाया था, सुनाना चाहता था लेकिन सुना नहीं पाया था। तो आप उत्तर कैसे लिखोगे? French did not recite the participle, means French जो है पार्टिसिपल के नियम को सुना नहीं पाता है। He had not learn the rules of participle, उसने नहीं याद किया हुआ था, उसने नहीं तैयार किया हुआ था पार्टिसिपल के नियम को, उसने तैयार नहीं किया हुआ था। ही विश्ड, उसने इच्छा व्यक्त किया, to read without mistake, means बिना गलती के पढ़ने की उसने इच्छा व्यक्त की। But he got mixed up on the first word, लेकिन शुरुआत में ही, प्रारंभ में ही उसने क्या कर दिया, गलती कर दिया। उसने इच्छा तो किया कि जो है बिना गलती के ही पढ़ डाले सारे पार्टिसिपल के नियम, लेकिन उसने पढ़ा नहीं था, तो इसलिए इसने शुरुआत में ही गलती कर दिया। ये प्याचे आपका हो गया कि जो है हाउ का उत्तर हो गया, सेकंड वाला आपका हाउ का उत्तर हो गया। पहला उत्तर तो था सिंपल सा कि did French recite the participle, क्या जो है फ्रेंच पार्टिसिपल के नियमों को सुना देता है, तो नो करके आपने लिख दिया था, did not करके उत्तर लिख दिया था, लेकिन हाउ वाले का आपने नीचे उत्तर लिखे हुए हैं। तो प्याचे पांचवें क्वेश्चन का उत्तर क्या हो गया, French did not recite the participles, he had not learned the rules of participle, he wished to read without mistake but he got mixed up on the first words. प्याचे ये आपका पांचवें क्वेश्चन का उत्तर हो गया। छठे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Whom did M Hamel blame, M Hamel किसको ब्लेम करते हैं, दोषी दोषारोपण करते हैं, for the ignorance in study, means पढ़ाई में इग्नोरेंस के लिए, मीन्स जो है पढ़ाई में जो ध्यान बच्चे नहीं दे रहे थे उसके लिए, मीन्स पढ़ाई में अज्ञानता के लिए किसको जो है दोषी रोप, दो, दोषी ठहराते हैं, कौन दोषी ठहराता है, जो है एम हैमल किसको दोषी ठहराते हैं। और उसके बाद वाई और दोषी जिसको ठहराते हैं क्यों ठहराते हैं। तो प्याचे ये प्रश्न आपका क्या पूछा हुआ है, ये आपका छठा प्रश्न क्या पूछा हुआ है, सिंपल सा छठा प्रश्न है, एम हैमल ने पढ़ाई को नजरअंदाज करने के लिए किसको जो है आरोपित किया, किसको दोषित किया और क्यों किया। तो किसको दोषित किए हुए थे, उसके पेरेंट्स को दोषित किए हुए थे, क्योंकि पेरेंट्स जो है उसे मिल में या फिर जो है, अ, फार्म में काम करने के लिए भेज देते थे, इसलिए उसके पेरेंट्स जिम्मेदार थे। और इसके बाद जो है ये भी बच्चों की छुट्टी कर देते थे। छुट्टी कैसे करते थे, या तो बच्चों को पानी जो है बगीचे में पानी देने के लिए भेज देते थे, और या फिर जो है जब मछली पकड़ने के लिए जाते थे तो बच्चों की छुट्टी कर देते थे। तो इस प्रकार इन्होंने स्वयं को भी जिम्मेदार ठहराया। तो प्याचे ये आपका हो जाएगा क्वेश्चन नंबर छह का सीधे सटीक उत्तर। अब देख लो उत्तर, Firstly for the ignorance in studies, means पहले जो है पढ़ाई में नज़रअंदाज करने के लिए एम हैमल ब्लेम्ड, एम हैमल ने आरोपित किया, दियर पेरेंट्स मीन्स जो है दोषित किया किसको, उसके माता पिता को दोषित किया। Who preferred them to work on a farm, जो पसंद करते थे कि यह बच्चा कहां पर काम करे, फार्म में काम करे, आर एट द मिल्स या फिर किसी कारखाने में काम करे। एंड ये तो पहली बात हो गई जो है, ये जो है जिस तरह से फॉर्म और जो है मिल्स को, पेरेंट्स को जिस तरह से जिम्मेदार ठहराता है, ये आपका पहली बात हो गई। और दूसरी बात वो देखो खुद को कैसे जिम्मेदार ठहराता है। And then he blamed himself, और फिर उसने स्वयं को ही ब्लेम किया, मीन्स स्वयं को दोषारोपी ठहराया। To for giving them holidays means बच्चों को छुट्टियां देने की वजह से, बच्चों को छुट्टियां देने की वजह से उसने स्वयं को अपने आप को क्या ठहराया, आरोपी ठहराया। ये प्यार हो जाएगा। तो सिंपल से इसमें पूछा हुआ था कि बच्चे के जो पढ़ाई थी, मिस एम हैमल ने पढ़ाई को नजर नजरअंदाज करने के लिए किसको दोषित किया हुआ था और क्यों किया हुआ था, किसको दोषित किया हुआ था, उसके पेरेंट्स को किया हुआ था। क्यों पेरेंट्स, क्योंकि जो है उसे फॉर्म या मिल में काम करने के लिए भेज देते थे। और स्वयं को कैसे दोषी ठहराया, क्योंकि जब वह मछली पकड़ने जाता था तो बच्चों की छुट्टियां कर देता था, या फिर बगीचे में पानी देने के लिए बच्चों की छुट्टियां कर देता था। इस, इस प्रकार से उसने जो है, इस प्रकार से उसने अपने आप को क्या किया, जिम्मेदार ठहराया, ठहराया। ये प्याचे क्वेश्चन नंबर छह का सीधे सटीक सा उत्तर हो गया। Firstly for the ignorance in studies M Hamel blamed their parents who preferred them to work on a farm और at the mills and then he blamed himself too for giving them holidays. ये हो गया। सातवें क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। सातवां क्वेश्चन देखते हैं क्या है, और जल्दी से सभी बच्चे वीडियो को लाइक कर दें, सभी बच्चे जल्दी से वीडियो को लाइक कर दें। छठा क्वेश्चन है, छठा क्वेश्चन पे अच्छे अभी तो आपको बता चुके हैं। सातवां question, what did M Hamel say, M Hamel क्या कहते हैं about the language and its important means भाषा के बारे में और इसके महत्व के बारे में। प्यारे यहाँ पर दो प्रश्न बनते हैं, एक फ्रेंच भाषा के बारे में उन्होंने क्या कहा हुआ था, दो चीजें कहे हुए थे, एक फ्रेंच भाषा के बारे में कहे हुए थे, एक उन्होंने केवल लैंग्वेज के बारे में कहा हुआ था। और फ्रेंच भाषा के बारे में उन्होंने क्या कहा हुआ था कि फ्रेंच भाषा दुनिया की सबसे सुंदरतम भाषा है, ये सबसे मोस्ट ब्यूटीफुल लैंग्वेज है इन दी वर्ल्ड। इसके साथ साथ सबसे क्लियरेस्ट भाषा है, मीन सबसे स्पष्ट भाषा है। इसके साथ साथ प्यारे सबसे स्पष्ट भाषा के साथ साथ सबसे तार्किक भाषा भी है, ऐसा एम हैमल का कहना था फ्रेंच लैंग्वेज के बारे में। लेकिन भाषा के बारे में उनका बस इतना कहना था कि किसी भी देश के लिए भाषा अत्यधिक महत्वपूर्ण होती है, और अगर भाषा के ज्ञान है तो ऐसा माना जाता है कि हमारे पास उस जेल की चाबी है जिस जेल में हम क्या है, बंद हैं। तो प्यारे यही यहाँ पर जो है हो जाएगा, उत्तर हो जाएगा। देखो एम हैमल सेड, एम हैमल कहते हैं language is a very important for one's country, किसी भी देश के लिए भाषा का अत्यधिक महत्व होता है। एंड अबाउट इट्स इंपॉर्टेंस और उसके महत्व के बारे में he said, वे कहते हैं when a people are enslaved, जब लोगों को गुलाम बना लिया जाता है, as long as they hold fast to their language, जितना वह मजबूती से जो है भाषा से जुड़े हुए होते हैं, it is as if, तब मानो ऐसा होता है, they, they had the key to their prison, कि उनके पास चाबी है टू their prison means अपने जेल की, जिस जेल में बंद है उस जेल की उनके पास चाबी है, ऐसा माना जाता है। तो प्यारे ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर 7 का उत्तर हो गया, और ये 2022 के बोर्ड परीक्षा में पूछा हुआ प्रश्न है, तो इसलिए इसे ध्यान से पढ़ना, ठीक है। उम्मीद करते हैं आपको समझ में आ गया होगा कि, अ, जो है एम हैमल ने क्या कहा हुआ था भाषा के बारे में और एम हैमल ने इसके महत्व के बारे में क्या कहा हुआ था। और अगर पूछ दिया हुआ था इस बार की बोर्ड परीक्षा में पूछा भी था कि एम हैमल फ्रेंच भाषा के बारे में क्या बोले हुए थे, तो प्यारे फ्रेंच भाषा के बारे में उन्होंने बोला था, बोला था कि सबसे सुंदरतम भाषा है, सबसे तार्किक भाषा है, यही सारी चीजें उन्होंने फ्रेंच भाषा के बारे में बोला हुआ था। ये प्यारे हो जाएगा, ये हो गया क्वेश्चन नंबर 7 का उत्तर हो गया। आठवें क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। आठवां क्वेश्चन क्या है, what did French think, French क्या सोचता है अबाउट the pigeons means कबूतरों के बारे में। फ्रेंच कबूतरों के बारे में क्या सोचता है और वाई और क्यों सोचता है। तो प्यारे बच्चे फ्रेंच क्या कबूतरों के बारे में सोचता है कि क्या जो है जर्मन लोग उसे भी जर्मन, अ, जो जर्मनी के लोग हैं, रूस रसिया के, अ, जो है जर्मनी के मीन्स बर्लिन, बर्लिन और जर्मनी के जो लोग हैं क्या जो है इन, अ, पिजन्स को, इन कबूतरों को भी जो है जर्मन में गवाएँगे, ऐसा सोचता है कौन, ऐसा सोचता है, अ, फ्रेंच सोचता है। और क्यों सोचता है, क्योंकि वो पर वह गुटरगू कर रहे थे और जो है यह भाषा फोर्सली, अ, फोर्सिबली मीन्स जो है, अ, बड़े दबाव से जो है उन पे थोपी गई थी, इसलिए ऐसा यहाँ पर कहा गया है। तो प्यारे क्या हो जाएगा, French thought about the pigeons, French, French जो है, अ, पिजन्स कबूतरों के बारे में सोचते हैं। Will they make sing in German, और सोचते क्या है, क्या वह उन्हें जो है जर्मन भाषा में गवाएँगे, because क्योंकि ऑन the roof छत पर the pigeons cooed very low means जो है जो पिजन्स थे, जो कबूतर थे, बहुत धीमी आवाज में गुटरगू की आवाज कर रहे थे। And German language was forcibly imposed, और जर्मन भाषा फोर्सिबली मीन्स होता है मजबूरी वश, इम्पोज्ड मीन्स थोप दी गई थी, और जर्मन भाषा जो है मजबूरी रूप से थोप दी गई थी, इसलिए जो है यहाँ पर क्या कहा गया है, यहाँ पर जो है कबूतरों को इसने कहा हुआ था कि क्या वह उसे जर्मन में गवाएँगे। ए हो गया, फिर अच्छे गुटरगू करवाएँगे, ए हो गया आपका क्वेश्चन नंबर 8 का सीधे सटीक उत्तर हो गया। क्या उत्तर हो गया, French thought about the pigeons, will they make sing in German because on the roof the pigeons cooed very low and German language was forcibly imposed, means मजबूरन थोपी गई थी। ए पे अच्छे क्वेश्चन नंबर 8 का सीधे सटीक सा उत्तर हो गया। नौवें क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, दो प्रश्न और बचे हुए हैं, 10 प्रश्न टोटल, दो प्रश्न और बचे हुए हैं। नवा प्रश्न पे अच्छे, What did M Hamel observe there at last? M Hamel अंत में क्या चीजें ऑब्जर्व करते हैं, मीन्स ध्यान देते हैं। तो प्यारे क्या चीजें ध्यान देते हैं कि वह पहले एक वस्तु को देखते हैं, फिर उसके बाद दूसरी वस्तु को देखते हैं और ऐसे देखते हैं कि मानो वह जो है अपने दिमाग में हर समय के लिए उसे बना लेना चाहते हैं। तो प्यारे वही बात यहाँ पर लिखी हुई है, एट लास्ट मीन्स अंत में, M Hamel observe there, M Hamel वहां पर ध्यान से देखते हैं, फर्स्ट एट वन थिंग, पहले एक चीज को देखते हैं, एंड then eight another, फिर उसके बाद दूसरी चीज को देखते हैं, एज if मानो कि ही wanted to fix in his mind just how everything looked in that little school room. Means मानो कि इस तरह से वह चीजों को देख रहे थे कि सारी चीजों को अपने दिमाग में फिक्स अप कर लेना चाहते थे, मीन्स स्थिर कर लेना चाहते थे कि looked in that little school room, उस छोटे से कमरे में जो कुछ भी दिख रहा था, मीन्स जो भी उस स्कूल के छोटे से कमरे में दिख रहा था उन सारी चीजों को अपने दिमाग में स्थिर कर लेना चाहते थे। ये प्यारे क्वेश्चन नंबर 9 का सीधे सटीक सा उत्तर हो गया कि at last M Hamel observe there, वहां पर ऑब्जर्व किए, निरीक्षण किए, ध्यान से देखे, फर्स्ट एट वन थिंग, पहले एक चीज को देखे, एंड then eight another, फिर उसके बाद दूसरी चीज को देखे, एज if मानो कि ही wanted to fix in his mind just how everything looked in that little school room, मानो को वह उन, उस स्कूल रूम के कक्षा में जो भी सारी चीजें थी सारी चीजों को अपने दिमाग में फिक्स अप कर लेना चाहते थे, मींस स्थिर कर लेना चाहते थे। ये हो गया नौवें क्वेश्चन का उत्तर। अब अंतिम क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं प्यारे, आपका अंतिम प्रश्न क्या है? What happened, क्या घटित हुआ? When church clock struck 12, जब चर्च के घड़ी में 12 बजे तो क्या घटित हुआ प्यारे? तो चर्च की घड़ी में 12 बजने के बाद प्रूशियन सैनिक आने लगते हैं ना, और एम हैमल जो है पीला होकर के खड़े हो जाते हैं ना, विवाला फ्रांस लिखते हैं ना, यही सारी चीजें होती है ना। तो लिखोगे तो लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन हो जाएगा, लेकिन आपको लिखने हैं शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन में क्या लिखोगे? When the church clock struck 12, जब चर्च की घड़ी में 12 बजते हैं, the trumpets of the Prussians, जो प्रूशियन सैनिक के जो है तुरही की आवाज, रिटर्निंग फ्रॉम their drill, जो अपने अभ्यास से वापस आ रहे थे, sounded at which M Hamel stood up, means उनकी आवाज जो है खिड़की से सुनाई दी। एम हैमल खड़े हो गए, वेरी पेल मीन्स बहुत पीले जो है पीले रंग में, इन his chair means अपनी कुर्सी पे, अपनी कुर्सी में बहुत पीले रंग में जो है एम हैमल खड़े हो गए। He tried to give his farewell words, वह जो है अपनी विदाई के शब्दों को कहना चाहते हैं, बट चोक्ड, लेकिन कोई चीज उनके गले को क्या कर देती है, अवरुद्ध कर देती है। यही चीज प्यारे अंत में 12 बजे घटित हुआ था। ये प्यारे आपका क्वेश्चन नंबर 10 और अंतिम क्वेश्चन आपका यहीं पर कंप्लीट हुआ। तो क्या इसका उत्तर हो गया? When the church clock struck 12, the trumpets of the Prussians returning from the their drill see, uh, drill sounded at which M Hamel stood up very pale in his chair. He tried, he He tried to give his farewell words but choked. तो प्याचे ए आपका हो गया क्वेश्चन नंबर 10 का अंतिम जो है बेहतरीन ढंग से उत्तर हो गया। उम्मीद करते हैं सारी चीजें आपको बेहतरीन ढंग से समझ में आई होंगी, कहीं कोई दिक्कत समस्या इन दसों प्रश्नों में आपको नहीं हुआ होगा। अब इसकी प्यारे एक क्लास बची हुई है लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन की इस चैप्टर की, बाकी आपका सब कुछ करा चुके हैं, समरीज की करा चुके, हिंदी एक्सप्लेनेशन करा चुके, आज Short Answer Type Question हो चुका। अब आपका इस चैप्टर की केवल बचा हुआ है क्या, केवल आपका इस चैप्टर की जो है आपका लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन बचा हुआ है, जो कल की क्लास में कंप्लीट हो जाएगा। तो इसलिए प्यारे सभी बच्चे एकदम ध्यान से पढ़ते रहेंगे और सभी बच्चे पेड क्लास में एडमिशन ले लें, क्योंकि जल्दी ही ये यूट्यूब की क्लासेस बंद होने वाली है। तो इसलिए जितना जल्दी से जल्दी हो सके आप एडमिशन ले लें। प्यारे यहाँ पर आपका पे जो है पे स्ट्रक्चर दिया हुआ है, फीस स्ट्रक्चर, उसके बाद पेमेंट करने का मेथड दिया हुआ है, बैंक डिटेल दिया गया है, क्यूआर कोड स्कैन करके दिया हुआ है, और उसके बाद आपको पेमेंट का जो है स्क्रीनशॉट भेजना है, ये हो गया। बाकी कॉलिंग टाइमिंग आपका सुबह छह से नौ, शाम को पाँच से आठ। ये प्यारे आपका जो है ये आपका हो गया जो है आपका कॉलिंग टाइमिंग, ये आपका हो गया एडमिशन लेने की प्रक्रिया। और किस नंबर पे आपको मैसेज, फोन कॉल सब कुछ करने हैं, seven three nine two nine three seven one seven two पे आपको लगातार जो भी करने हैं फोन कॉल्स मैसेज आप उसी पे करोगे पेड क्लास से ऐड होने के लिए। तो प्यारे ये मुख्य बात हो गई। तो आज की सेशन की समाप्ति यहीं करेंगे और सेशन की समाप्ति करने से पहले जो भी बच्चे चैनल पे पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और सभी बच्चों तक वीडियो को शेयर कर देंगे। प्यारे class12 के हर एक बच्चे तक वीडियो को शेयर कर देंगे। ये कोई पेड क्लास की नहीं है, अगली क्लास आपकी हो सकता हो अगले चैप्टर से आपकी पेड क्लासेस हो जाएं। तो इसके बाद और खास करके जो है पुरानी वीडियोस भी धीरे धीरे डिलीट हो रहे हैं प्यारे बच्चे, तो इसलिए जो है सभी बच्चे जरूर जुड़ जाना, क्योंकि छोटा सा बस कह रहे हैं छोटा सा अमाउंट है, लेकिन जो है उसमें आपका बेहतरीन मैटर देंगे। और अमाउंट इसलिए लगाए हुए हैं ताकि अगले सेशन में सारी चीज़ों की व्यवस्थाएं बढ़िया से कर लें, हर टीचर को हायर कर सकें, डिजिटल ब्लैक बोर्ड सारी चीज़ें बेहतरीन कर सकें, इसलिए छोटा सा अमाउंट हमने रखे, रखे हुए हैं। उम्मीद करते हैं आप उस बात को समझोगे। तो प्यारे यही सेशन की समाप्ति करते हैं, मिलते हैं अगली क्लास में। तब तक आप लोग अपना ध्यान रखें, अपने परिवार का ध्यान रखें। लव you all प्यारे बच्चों।